वेल्कम बाग ट्रेडर्स यहां पर नाच्रल कास में दो हमें अच्छे वॉल्टाईल दिन देखने को मिले हैं जहां पर इनीशली एक बड़ा मोमिंटम बनता है उसके बाद में एक सेलिंग प्रिशर आता है यहां पर अभी अगर हम लोग यहां पर देखते हैं आज डॉजी कांडल बनावा मतलब यहां पर जो खुड ट्रेडर है वो थोड़ सा इंडेसाइसिव है रीसंटी हम लोगों ने अभी चेक किया अभी नहीं आया है फ्राइडे कल है तो सुबह आपके साथ में अभी अगर हम लोग यहां पर बात करते हैं नाचरल गास के बारे में तो अब यहां पर क्लोजिंग मिले तो वह चांसे होंगे की उसी साइड का मुमेंटम कॉंटेली होता है नजर आएगा यहां में लगता है कि एक स्ट्रॉउंग ब्रेकाउट के बाद मे एक initial pullback है, ultimately जो यहाँ पर end बन रहा है, वो upper end ही बन रहा है, यहाँ पर inventory data का weight हो रहा है और उसके बाद में चीज़ें different होंगी, यहाँ पर charts पर अगर हम लोग आज के दिन पर बात करते हैं, तो देखो यहाँ पर एक channel pattern के साथ में natural gas हमें नीचे जाता हो, नजर आ रहा है, and इसका part बन सकते थे, अभी बनना चाहते हो, तो मुश्किल है क्योंकि देखो अभी जो है, इसके अंदर initially एक breakout का stage नजर आ रहा है, यह outliers है वैसे जो हम लोगों ने देखा है, मतलब ऐसी stages जो बहुत जादा time तक sustain नहीं करता है, and यहाँ पर हम लोग इसको थोड़ा सा extend भी करते हैं, तो अब दीरे दीरे चांस लग रहा है कि यह जो यह pattern break होगा, channel pattern अगर upper end पे break हो रहा है, तो but obvious है कि यहाँ पर natural gas थोड़ा सा उपर जाता हो, नजर आएगा, 254.60 initial level followed by a level of 259.70, and इसके उपर तो बहुत ही अच्छा zone है, down end पे बात करें, तो यहाँ पर आपको initially wait करना चाहिए, 244.30 के level break होने का, because यहाँ पर दो zone है, एक यह रहा zone, दूसरा support zone यह रहा, तो यह zone break हो जाए, फिर जो है pressure थोड़ा सा बने का, यहाँ sellers आएंगे, तो आपको उसका ध्यान रखना चाहिए, but 244.30 के नीचे, एक सीधा level 238.60 का, followed by a level of 234.70 हमें देखने को मिल सकता है, but that said, मैं उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको informative लगा होगा, please like, share, subscribe जरूर करना, and I'll see you guys in the next one.